दोस्तों फाइनली आज वो दिन आ गया है जब कश्मीर घाटी के अंदर पहली Electric Train जो यहाँ पे चल गई है।
ये देखिए बर्फ, देखिए बर्फ बर्फ, उफ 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 उफ। एक बार बर्फ पर नजर मारो और फिर ट्रेन पर भी मार लो भाई साहब।
हमारे नहीं, आपके यहाँ पे, हमारे साइड में नहीं है, हम लोग मिलजुल के ही रह रहे हैं। हमारे यहाँ पर आप भी हमारे भाई है, वो भी जो इंडिया में रह रहे हैं वो भी हमारे भाई है। हम सब दोस्ती के साथ रहते हैं।
सर क्या चले आपने बोला हमारी साइड पे, तो उसकी क्या रीजन है अगर हमारी साइड पे है तो?
आपके पॉलिटिशियन लोग, आपकी मिलिट्री ये सब कर रही है। बिल्कुल, ये
मीडिया का, मेरे ख्याल से मीडिया
का नहीं है, आपकी मिलिट्री और आपकी पॉलिटिशियन का है, मीडिया का नहीं है। मीडिया तो जहाँ पे हवा चलती है उस तरफ चलती है मीडिया।
मेरे ख्याल में तो कश्मीर में जुल्म हो रहा है डेफिनेटली, बिल्कुल ऐसे।
जहाँ जुल्म होता है वहाँ 32-32 हजार करोड़ की इन्वेस्टमेंट तो नहीं होती वहाँ पर, तो वर्ल्ड क्लास
के हक में बोल रही हैं, मोदी साहब के हक में बोल रही हैं।
मैं फैक्ट्स पे बात कर रही हूँ, मैं किसी के हक में बात नहीं करूंगी, मैं फैक्ट्स पर बात कर रही हूँ।
तो हमारे पास कश्मीर है, उनका आप देखोगे वेरिएशन कितना है तो आप खुद ब खुद जज कर लोगे यहाँ भी कहाँ पर डेवलपमेंट हो रही है, कहाँ पर एजुकेशन मिल रही है।
ठीक है,
क्या हमारी न्यूज़ में कभी ये दिखाया गया कि वहाँ पर वर्ल्ड का सबसे हाईएस्ट ब्रिज बना चिनाब ब्रिज? क्या हमें दिखाया गया वहाँ पर इलेक्ट्रिक ट्रेन चल रही है? क्या हमें दिखाया गया कि आज वहाँ पर रेलवे निज़ाम कितना बेहतर हो गया और आज ही वहाँ पर एक नई ट्रेन का इब्तिदा किया है प्राइम मिनिस्टर मोदी?
यहाँ पर मेरे ख्याल में आप तो फिर उसके उनके हक में बोल रही हैं।
कश्मीरी तो हमारी हालत देख के हंसते होंगे हम पे कि ये क्या कहते हैं कश्मीर हमारा है, कश्मीर हमारा। वो तो खुद पनाह मांगते होंगे इन लोगों से।
हम लोगों के लिए तो बहुत अच्छा हुआ है। जैसे मैं पूरे J&K के पैसेंजर की बात करूं, जैसे आउट ऑफ स्टेट के जो जितने पैसेंजर्स और टूरिस्ट आते हैं उनके लिए बहुत, हमारे लिए बहुत अच्छी बात है ये।
इसको तो मार देना चाहिए, ये तो गलत बयानी कर रहे हैं, इस तरह तो नहीं होना चाहिए। जिस तरह उन्होंने कश्मीर का बेड़ा गर्क किया, ये तो हमारा मुल्क है, वो तो हमारी पाकिस्तान में उसको आना चाहिए था।
प्राइम मिनिस्टर साहब को हम यही कहेंगे कि जो उन्होंने एक पहले आने वाले वक्त में एक सपने की तरह बात बताई थी कि भाई इस तरह से होगा, और लोगों के अंदर एक शऊर था, एक शक था कि भाई ये बात झूठी हो सकती है, लेकिन आज उन्होंने साबित कर दिया कि ये बात सही भी निकली और ये आज फिज़िकली आपके सामने यहाँ पर अपोजिट में है।
इंडिया के वज़ीर-ए-आज़म को कहा गया कि ये चाय वाला है, कमाल कर दिखाया चाय वाले ने। हिम्मत है किसी की कोई इस तरह करें?
अभी तक ऐसा कोई पीएम न आया न कोई आएगा।
नमस्कार दोस्तों, Namo Rashtravad में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कि कश्मीर में अब इलेक्ट्रीफाइड हो चुका है रेलवे लाइन का और इलेक्ट्रिक इंजन के साथ रेल चल रही है। अब यही सब पाकिस्तानी देख रहे हैं और इनके यहाँ इलेक्ट्रिफिकेशन नहीं है, पूरी तरह से फेल्ड हो चुका है। तो ये लोग कंपेयर कर रहे हैं अपने पीओके के साथ भी, पीओके में कुछ भी नहीं है, अच्छी सड़कें तक नहीं है। तो आइए पहले पूरा वीडियो देखते हैं और उसके बाद हम लोग डिस्कस करेंगे। साथ ही साथ मैं आपको बताना चाहूँगा कि एक दूसरे चैनल पे इलेक्शन के बाद जो इलेक्शन हुआ था अभी, उसके बाद कुछ एनालिसिस वीडियो हमने डाले हैं और ध्रुव राठी जैसे लोगों का हम लोग मुकाबला करने की कोशिश करें कि लोगों को मिसगाइड ना कर पाएँ। आपके सहयोग की आवश्यकता है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वीडियो का लिंक है, वीडियो ज़रूर देखें। आपको वीडियो कैसा लगा वो कमेंट बॉक्स में ज़रूर हमारे साथ शेयर करें। आइए शुरू करते हैं इस वीडियो के साथ।
Narendra modi का प्लान कोई आज का नहीं है, वो तकरीबन 2010, 11, 12 में बता चुके थे मैंने ये करना है, कर दिखाया। तीसरी बात, इंडिया की जो इकोनॉमी है वो कई गुना ज़्यादा है। पाकिस्तान से इंडिया की इकोनॉमी 8 गुना ज़्यादा है। इंडिया की इकोनॉमी 3742 बिलियन डॉलर्स है, जबकि पाकिस्तान की जो जीडीपी है वो आपके पास 341 बिलियन डॉलर है। महाराष्ट्र की जो जीडीपी है वो 398 बिलियन डॉलर्स हैं। यानी पाकिस्तान की टोटल इकोनॉमी इंडिया का एक स्टेट महाराष्ट्र से भी कम है। अब आप मुझे बताएं कि जब आपके पास आपकी जीडीपी अगर 341 बिलियन डॉलर्स है तो आप क्या क्या इन्वेस्ट करेंगे, कहाँ क्या इन्वेस्ट करेंगे? आपसे तो होना ही नहीं है, संभाला ही नहीं जाना। जो 3742 बिलियन डॉलर्स की इकोनॉमी है वो बहुत कुछ कर सकता है, उनका विजन बड़ा ब्रॉड है। अब आपने बात की रेलवे की, शुक्र है कि गोरू ने पाकिस्तान में रेलवे ट्रैक बिछाया। अगर गोरे यहाँ नहीं होते तो हमारे पास जो हमारे पास ऑलरेडी स्टील मिले वो भी खा जाते, तो ऑलरेडी ट्रेन तो क्या हमें पता ही नहीं होना था। वो Electric Train पे गए, हमारे यहाँ डीजल से चलने वाली ट्रेन भी काम की नहीं है, घंटू ताखीर से चलती है। वो ट्राम चला रहे हैं वहाँ पे। हमारे पास उसका कॉन्सेप्ट लाहौर के अंदर, क्योंकि मेट्रोपॉलिटन सिटी है, इन्होंने ट्राम का कॉन्सेप्ट इमरान खान दौर में उन्होंने कहा कि हम नहर पे हम चलाते हैं। वो कागजी कार्रवाई तक तो बहुत अच्छा था, एग्जीक्यूशन नहीं हो सकी। तो इस माइंडसेट से अगर हम ये कहें कि पाकिस्तान को मुश्किल से निकालेंगे या इंडिया का मुकाबला करेंगे, तो हमारा मुकाबला कतन इंडिया के साथ नहीं है।
अब क्या कह सकते हैं, ज़ाहिर बात है ये जुल्म हो रहा है। हम इस बात को हर बंदा, हर मुसलमान ये बात समझता है कि इन पाकिस्तानियों के साथ, कश्मीरियों के साथ जुल्म हो रहा है, ठीक है, इस पर हमें एक्शन लेना चाहिए।
अगर वहाँ जुल्म हो रहा है तो ये पूरी दुनिया को नज़र क्यों नहीं आ रहा?
असल में दुनिया को नज़र क्यों नहीं आ रहा? हर बंदा अफरा तफरी में पड़ा हुआ है, सीधी सी बात है, ठीक है। हर इंसान को अपना आप नज़र आ रहा है कि बस मैं हूँ, कोई इंसान किसी को नहीं देख रहा है, ठीक है।
अगर वहाँ पर इतना जुल्म हो रहा है तो दुनिया वहाँ पर टूरिज्म के लिए क्यों जा रही है? इंडियन कश्मीर की बात कर रही हूँ।
मैं तो ये कहूँगी खुद गर्जी है ये सारी, ठीक है, सेल्फिशनेस है ये, वहाँ पर नहीं जाना चाहिए इनको।
अच्छा, अगर वहाँ पर बेहतरी भी हो रही है तो भी हम कहेंगे कि नहीं जाना चाहिए।
देखिए उनके लिए फिर कोई अमल भी करे ना, उनके हक के लिए भी कोई बोले ना, वो तो कोई भी नहीं बोलता है।
आज 32,000 करोड़ रुपए का बजट पास किया है प्राइम मिनिस्टर मोदी ने सिर्फ वहाँ के इदारों के लिए, तालीमी इदारों के लिए। आज उनकी वहाँ पर हुई है, रोड शो हुआ है।
मेरे ख्याल में तो कश्मीर में जुल्म हो रहा है, डेफिनेटली, बिल्कुल ऐसे ही है।
कश्मीर में जुल्म हो रहा है, जहाँ जुल्म होता है वहाँ 32-32 हजार करोड़ की इन्वेस्टमेंट तो नहीं होती वहाँ पर, तो वर्ल्ड क्लास के।
आप यहाँ पर उसके हक में बोल रही हैं, मोदी साहब के हक में बोल रही हैं
मैं फैक्ट्स पे बात कर रही हूँ, मैं किसी के हक में बात नहीं करूंगी, मैं फैक्ट्स पर बात कर रही हूँ।
तो, लेकिन हमें क्यों नज़र नहीं आ रहा है यहाँ पर? हम तो आए दिन न्यूज़ में ये सुन रहे हैं कि उनके साथ बहुत जुल्म हो रहा है।
क्या हमारी न्यूज़ में कभी ये दिखाया गया कि वहाँ पर वर्ल्ड का सबसे हाईएस्ट ब्रिज बना चिनाब ब्रिज? क्या हमें दिखाया गया वहाँ पर इलेक्ट्रिक ट्रेन चल रही है? क्या हमें दिखाया गया कि आज वहाँ पर Railway निज़ाम कितना बेहतर हो गया और आज ही वहाँ पर एक नई ट्रेन का इब्तिदा किया है प्राइम मिनिस्टर मोदी ने।
यहाँ पर मेरे ख्याल में आप तो फिर उसके उनके हक में बोल रही हैं ना।
मैं तो फैक्ट्स पर बात, देखा जब भी कोई फैक्ट्स पर बात करता है तो हम कह देते हैं हम उनके हक में नहीं बात।
हमें तो जुल्म ही नज़र आ रहा है। देखिए हमें तो हर चीज़ में जुल्म नज़र आ रहा है उनका, ठीक है ना। इंटरनेशनल मीडिया जो हमें दिखा रहा है, हमने तो वही कुछ देखना है ना।
इंटरनेशनल मीडिया नहीं, हमारा अपना मेन स्ट्रीम मीडिया दिखा रहा है। इंटरनेशनल मीडिया तो वहाँ पर दिखा रहा है तरक्की कितनी हो रही है। वहाँ शेख गए थे, अरब के शेख गए थे, तो कहते हैं ये स्विट्जरलैंड से कम नहीं है, इतना डिजिटल कश्मीर।
ये बहुत हैरत की बात है मेरे लिए, मैं सरप्राइजिंग, ये पहली दफ़ा मैं आपसे सुन रही हूँ। लेकिन मैंने तो जुल्म ही देखा है हमेशा, जब भी देखा है मैंने अपने सोशल मीडिया में जब भी देखा है यही नज़र आया है कि बहुत जुल्म हो रहा है, हर चीज़ इसी तरह हमें नज़र आई है। मैं ये फैक्ट्स तो आज आप बता रही हैं मुझे।
आप मुझ पे यकीन ना करें, आप गूगल कर ले खुद, अभी आपको गूगल पर ढेरों पॉइंट्स निकल आएंगे।
बिल्कुल, आज तो मैं डेफिनेटली करूँगी, आज तो मुझे करना पड़ेगा गूगल।
एग्जैक्टली, अब भी कर ले मेरी तरफ से, क्योंकि मैंने आपको जितनी भी बातें बताई है उनमें से एक भी झूठ नहीं।
नहीं,
आपको गूगल पर आर्टिकल्स, ढेरों आर्टिकल्स के आर्टिकल्स मिल जाएंगे। मुझे ये बताइएगा कि उनके कश्मीर पर तो हम बात कर रहे हैं, हमारा अपना कश्मीर क्या खुशहाल है, आज़ाद कश्मीर?
वो भी कोई ख़ास खुशहाल नहीं है, कहाँ नज़र आ रहा है। लेकिन वहाँ पे तो जा रहे हैं लोग, ज़ाहिर बात है विज़िट करने के लिए, वहाँ पे घूमने फिरने के लिए सब जा रहे हैं।
और वापस मरकर ही वापस आते हैं क्योंकि वहाँ की सड़कें नहीं डेवलप।
सड़कें नहीं ठीक है, ये बिल्कुल कभी कुछ हो रहा है। अब मेरे अपने जानने वाले कुछ लोग गए, उनका एक्सीडेंट हो गया वहाँ पर, उसी साइड पे गए, इतना बुरा एक्सीडेंट हुआ कि आपकी सोच होगी।
आज़ाद कश्मीर।
2 लोग तो ऑन the spot मर गए हैं, ठीक है। ये रोड्स वगैरह तो उनकी बहुत गंदी हैं, ये तो सबको पता है। नाम आज़ाद कश्मीर है लेकिन है नहीं।
अच्छा,
महंगाई वगैरह डेफिनेटली वो भी पाकिस्तान का हिस्सा है, तो यहाँ पर महंगाई इसी तरह होगी।
पाकिस्तान का हिस्सा है या वो आज़ाद है?
आज़ाद नाम का है, मुझे लगता है नहीं आज़ाद नाम का है।
अच्छा, है नहीं आज़ाद।
हाँ
अच्छा, मुझे ये बताएं, जब हमारे कश्मीर में ही डेवलपमेंट नहीं है, हम अक़वाम मुत्तहिदा में हमेशा जाकर कहते हैं हमें वो कश्मीर हासिल करना है, वो कश्मीर हासिल कर लेंगे, हम उनकी डिमांड्स पूरी कर सकते हैं जो उनको वहाँ से फैसिलिटीज़ मिल रही हैं?
बिल्कुल भी नहीं पूरी कर सकते। कैसे कर सकते हैं? क्या आप समझती हैं हम कर सकते हैं? बिल्कुल नहीं कर सकते। मेरा नहीं ख्याल हम कर सकते हैं डिमांड।
तो फिर क्यों
हमें हमारा पाकिस्तान में कुछ नहीं मिल रहा, क्या मिल रहा है हमें पाकिस्तान में? पाकिस्तान में हमारे जो क्या वसाइल हैं, हम देखिए बिल्स चेक करें। अब एक गरीब बंदा जो रेंट पे रह रहा है वो यहाँ पर अपने बिल्स पे करे, खाना खाए, रेंट दे, क्या करे? या एजुकेशन दे अपने बच्चे को, क्या करे? कुछ भी नहीं कर सकता।
इन सब के लिए कश्मीर आज़ाद करवाएंगे?
इन सब के लिए अब <laughs> ये तो खैर नहीं मुझे पता कि
क्या आपको लगता है कि वहाँ पर हमसे ज़्यादा फैसिलिटीज़ कश्मीरियों को मिल रही हैं?
मुझे वैसे लगता है कुछ ऐसा ही सीन है वहाँ पे, खा भी एटलीस्ट वो अच्छा रहे हैं हमसे, ठीक है। यहाँ पे मेरे खुद कुछ सर्कल इस तरह का है मेरा, मैंने खुद देखा हुआ है कि लोग भूखे मर रहे हैं, एक टाइम का खाना खा रहे हैं, ठीक है।
कहाँ पर?
मैं एक रायविंड एरिया से हूँ, ठीक है, बिलोंग लाहौर में मेरे पेरेंट्स होते हैं, शादी मेरी रायविंड में हुई है, और मैं बहुत से लोग इस तरह के देख रही हूँ और बहुत खुदकुशी तक लोग आ रहे हैं।
तो दोस्तों वीडियो आपने देख लिया है और वीडियो में साफ पता चलता है कि पीओके में कुछ भी नहीं है। अगर हम कंपेयर करें जो भारत का कश्मीर है उसमें जो डेवलपमेंट हो रहे हैं और धारा 370 हटने के बाद जो इतना मैसिव डेवलपमेंट हुआ है उसके हम कंपेयर करें तो कुछ भी नहीं है। मैंने और भी कई वीडियोस देखे थे, कुछ वीडियोस पहले डाले थे जिसमें J&K का वीडियो था जिसमें बताया जा रहा था कि वहाँ पे हॉस्पिटल तक नहीं है, वहाँ पे सड़कें तक नहीं है। अब जैसे इस वीडियो में ये लड़की बोल रही कि भाई उसके कुछ रिलेटिव थे जो गए थे J&K और उनका वहाँ एक्सीडेंट हो गया, तो बहुत बुरे हाल हैं। रेलवे तो बहुत दूर की चीज़ है, वहाँ पे सड़कें तक नहीं है। अगर हम रेलवे की बात करें तो पाकिस्तान रेलवे की बहुत बुरी कंडीशन है, इलेक्ट्रिफिकेशन बिल्कुल नहीं है। इन्होंने ट्राई किया था लेकिन वो फेल्ड हो चुका है और रेलवे की इतनी बुरी हालत है कि मतलब सफ़र करना ही बहुत मुश्किल है उसमें। और बहुत से ऐसे वीडियो समय समय पर आते रहते हैं जिसमें पाकिस्तानी बुराई कर रहे होते हैं कि यार रेलवे में तो सफ़र करना एक बस मुसीबत ही है और कुछ भी नहीं है। तो जो लोग ये सोचते हैं कि यार भारत में बहुत कमियां हैं और डेवलपमेंट नहीं हो रहा है और मोदी जी की जो लोग विरोध करते हैं उन्हें इस तरह के वीडियो देखने चाहिए और उन्हें समझ में आएगा कि भाई क्या असलियत है। और जो लोग यूट्यूब पर बैठ के गुमराह करते हैं, सिंदूर राठी जैसे लोग, उनसे बचना चाहिए। अब मैंने एक और चैनल खोला है जिसमें इलेक्शन के बाद कुछ एनालिसिस वीडियोस मैंने डाले हैं, स्पेशली अयोध्या में जो इलेक्शन हुआ था उसमें क्यों बीजेपी हारी, उसमें फैक्ट के साथ, रियल फैक्ट के साथ कुछ वीडियो डाला है और आप गूगल पे चेक करके फैक्ट चेक कर सकते हैं। अब मुझे आपका सहयोग चाहिए, उस वीडियो को आप देखें और लाइक करें, शेयर करें और कमेंट में अपने कमेंट ज़रूर लिखें। और ये वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगले मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री राम।